बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और लेक्चर नंबर 8 पार्ट 2, ठीक है। इस लेक्चर के अंदर भी हम लोगों ने जिस तरीके से पार्ट 1 में हम लोगों ने टाइप्स ऑफ कैमरा देखे थे, उसी चीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे इस पार्ट 2 के अंदर, ठीक है। थोड़े से हम लोग इसके अंदर आ, देखेंगे मज़ीद कैमरास जो कि हम लोगों ने उसमें मैंने बताया था कि जैसे हम लोगों ने पिछले में आउटडोर कैमरा देख लिए थे, जो है ना डोम देख लिया था, बुलेट देख लिया था, बोर्ड कैमरास देख लिए थे, कॉवर्ड देख लिया था, तो काफ़ी टाइप्स के कैमरास हम लोगों ने कवर कर लिया। मगर अब आपके सामने अगर डाटा शीट आती है, स्पेसिफिकेशन आती है, असल चीज़ ही स्पेसिफिकेशन को देखना है कि आप अगर कोई जगह पे जाते हैं और आपको कोई कैमरा सजेस्ट करना है तो फिर आप उस उस एरिया को आ, आप उस एरिया के मुताबिक कैसे कैमरे को जो है ना सजेस्ट करते हैं, ठीक है। असल चीज़ ही ये है। पता चला जो इंडोर कैमरा है वो पता ही किसी को कुछ नहीं कि इंडोर आउटडोर क्या होता है, और उसने आउटडोर की जगह इंडोर लगा दिया तो पॉसिबल नहीं है। हाँ, इंडोर में आप आउटडोर लगा सकते हो, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी वो हार्श एनवायरनमेंट का होता है। तो ये सारी चीज़ हम लोगों ने डिस्कस कर ली थी, हम लोगों ने रेटिंग्स देख ली थी, I P I के रेटिंग्स वगैरह क्या होती हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। ये आउटडोर इंडोर कैमरा हम लोगों ने पिछले उसमें पढ़ लिया था लेक्चर के अंदर। इसमें जो है ना डे नाइट कैमरा, अब हम लोग डे नाइट कैमरे से स्टार्ट करेंगे। मगर इसमें मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि डे नाइट कैमरे को जब मैं बताऊंगा ना, मैं इसमें थोड़ी सी डेप्थ में जाऊंगा कि लाइट क्या है, कलर क्या है, ये सब बेसिक बेसिक चीज़ें भी देखेंगे, और उसी के साथ साथ मैं आपको कुछ टर्म्स भी इसी टॉपिक के अंदर कराऊंगा, ठीक है। थोड़ा सा ये डेंस चला जाता है टॉपिक, मगर ये है कि इसके अंदर काफ़ी चीज़ें कवर हो जाएंगी, मैं इंडिविजुअली नहीं करना पड़ेगा। आप में से जिस जिसने लेंस के टॉपिक को अगर आप भूल गए हैं तो फिर आप जो है ना उसको एक बार ज़रूर जो है ना दोबारा पढ़ लें, ठीक है, ताकि आपको सारे डेप्थ ऑफ फील्ड और ये सारे जो टर्म्स थी उसमें जो है ना आप लोगों को कोई मुश्किल ना हो। गो के इसके अंदर कोई जिक्र नहीं आएगा, मगर मैं वैसे बोलूँ ताकि कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होना चाहिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं डे नाइट कैमरा। ये डे नाइट कैमरा क्या होता है? इस डे नाइट कैमरे को स्टार्ट करने से पहले ना मैं आपको एक टर्म के बारे में बताता हूँ, that is called lux. ये लक्स भी आप, इसका जिक्र मैंने पहले लेंस के टॉपिक में भी किया है, मेरे ख्याल है कि सेंसर के टॉपिक में भी किया है, तो मगर लेंस में तो लाजमी किया है, ठीक है। तो एक ओवरव्यू दे देता हूँ। लक्स क्या करती है, ये इंटेंसिटी ऑफ लाइट को जो है ना मेजर करती है, ठीक है। आप ये कह लो कि जो चीज़ इंटेंसिटी ऑफ लाइट को मेजर करती है ना वो चीज़ लक्स कहलाती है। आप ये भी कह सकते हो, इसकी एक और डेफिनेशन ये भी हो सकती है कि मिनिमम लाइटनिंग लेवल के अंदर आपका कैमरा यूजेबल इमेज देने की कितनी सलाहियत रखता है, ठीक है। आप ये कह लो कि कम से कम आपके कैमरे को कितनी लाइट रिक्वायर्ड है कि वो एक यूजेबल या एक विजिबल इमेज दे सकें, ये चीज़ आपकी लक्स कहलाती है, ठीक है। डे नाइट कैमरा जो होता है ना, ये एक फंक्शनैलिटी ऑफर करता है जिसको जो कहलाती है डे नाइट फंक्शनैलिटी, ठीक है। ये आउटडोर पर्पस के लिए भी यूज़ होता है, इंडोर पर्पस के लिए भी यूज़ हो सकता है, ठीक है। जहाँ बस लाइटिंग कंडीशन पुअर है, ठीक है, वर्स्ट है, वहाँ पे आप डे नाइट कैमरा यूज़ कर सकते हो, ठीक है। डे नाइट कैमरा जो है ना वो दिन के टाइम में कलर इमेजेस डिलीवर करता है और रात के टाइम जो है वो black and white image provide करता है। जैसे ही लाइट एक सर्टेन लेवल से नीचे चली जाती है तो वो ब्लैक एंड वाइट मोड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है।
अच्छा, जैसे ही वो उस मोड में जाता है तो वो आईआर का सहारा लेता है, और आईआर क्या है ये अभी हम आगे देखेंगे, आईआर इंफ्रारेड, ठीक है, तो वो ब्लैक एंड वाइट इमेज देने लग जाता है। अच्छा, अब आप में से जिन लोगों ने इंजीनियरिंग की होगी उनमें से कुछ, उनमें से, उन लोगों को मालूम होगा कि हमारे पास एक, जो है ना, हमारे पास एक स्पेक्ट्रम होता है जिसको हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रो, सॉरी मैं थोड़ा ऊपर की जानिब लिख रहा हूँ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम, ठीक है। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम क्या होता है? ये बेसिकली आपको बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसीज बता रहा होता है, लाइक रेडियो वेव की क्या फ्रीक्वेंसी है, माइक्रोवेव की क्या है, इंफ्रारेड की क्या है, विजिबल की क्या है, ठीक है, अल्ट्रा वायलेट की क्या है, इस तरह की ना मुख्तलिफ बैंड्स बता रहा होता है। अब दो रीजन हैं इस पूरे स्पेक्ट्रम के अंदर, इस पूरे बैंड के अंदर सीसीटीवी से रिलेटेड सिर्फ दो बैंड काम के हैं, दो बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसीज। ये आपको वेवलेंथ के बारे में भी बताता है, ठीक है, इसके बारे में भी हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा ओवरव्यू देता हुआ जाऊँगा ताकि आपकी जो मेमोरी है वो फ्रेश हो जाए। अच्छा, जो चीज़ मतलब जिस रीजन को हमारी आँख देख सकती है इस पूरे स्पेक्ट्रम में, वो चीज़ कहलाती है विजिबल स्पेक्ट्रम, ठीक है। और वो रीजन जिसको हमारी आँख नहीं देख पाती, ठीक है, वो चीज़ कहलाती है आईआर। आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे सर रेडियो वेव को भी तो हम नहीं देख सकते, माइक्रोवेव को भी तो नहीं देख सकते, तो जी बिल्कुल नहीं देख सकते, मगर मैंने बताया कि इस पूरे स्पेक्ट्रम से हमें सिर्फ दो चीज़ों से काम है, दो स्पेक्ट्रम से या दो बैंड ऑफ फ्रिक्वेंसी से काम है, एक आईआर और एक मीन्स इंफ्रारेड और एक विजिबल स्पेक्ट्रम। विजिबल स्पेक्ट्रम वो स्पेक्ट्रम होता है जिसमें हमारी आँख देख सकती है, लाइक अभी आप बैठे हुए हैं, आप, आपके सामने जो वॉल है वो वाइट इन कलर है, आप वाइट देख सकते हो, ठीक है। कोई चीज़ ब्लैक आ जाती है, आप ब्लैक देख सकते हो। ये सारी चीज़ें जो है ना, ये एक विजिबल स्पेक्ट्रम के अंदर लाई कर रही हैं। विजिबल स्पेक्ट्रम क्या है, सिंपल नाम से वाज़ेह कि जो चीज़ आप देख सको। आईआर क्या चीज़ है, इंफ्रारेड, ये वो स्पेक्ट्रम होता है जिसके अंदर हमारी आँख नहीं देख सकती मगर कैमरा से देख सकता है, ठीक है। अब आईआर जो इंफ्रारेड है ना, उसका जो स्पैन होता है ना, मतलब जो उसकी बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसीज है, वो कहाँ से कहाँ तक का होता है, वो इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के अंदर 700 नैनोमीटर से शुरू होता है और ये 1000 नैनोमीटर तक जाता है, ठीक है। और वो जो मैंने ये ये जो चीज़ होती है ना, ये आपकी, सॉरी, ये आपकी कहलाती है आईआर, ठीक है। और जो हमारा है विजिबल है, ठीक है, जो विजिबल स्पेक्ट्रम होता है वो 400 नैनोमीटर से अप्रॉक्सीमेटली शुरू होके जाता है 700 नैनोमीटर तक, ठीक है। तो ये रेंज बस ये दोनों काम की रेंजेस हैं, वो मैंने आपको बता दी हैं। दिन के टाइम क्या होता है, ये कलर मोड में, आ, कलर मोड के ऊपर कैमरा काम कर रहा होता है, तो वो कलर इमेज दिखा रहा होता है आपको। वो कैसे काम करता है देखें, एक फ़िल्टर होता है जिसको हम कहते हैं I R cut filter. ये बेसिकली क्या कर रहा होता है, ये तमाम I R radiations को जो कि कलर इमेज यानी दिन के टाइम में जब वो कलर इमेज को प्रोड्यूस कर रहा होता है तो कम कहीं ये I R radiation अगर उसके अंदर मौजूद थी जो कि रात में I R mode पे गया और वापस जब ये कलर मोड पे आया तो कहीं ऐसा ना हो कि कुछ रेडिएशंस रह जाएं और वो कलर इमेज को जो है ना इफ़ेक्ट करें। तो इस चीज़ के लिए हम लोग एक फ़िल्टर यूज़ करते हैं, वो चीज़ कहलाती है I R cut filter, ठीक है। वो जो I R cut filter होता है ना, वो सिंपली क्या करता है, I R radiations को कट कर देता है और कलर इमेज के अंदर कोई फ़र्क नहीं आने देता, बस that's it, ठीक है। रात के टाइम ये I R filter, I R जो कट फिल्टर है वो रिमूव हो जाता है और कैमरा ब्लैक एंड वाइट देखने लग जाता है। क्यों? क्योंकि जो है ना अगर वो I R cut filter रह जाएगा तो वो तमाम I R ही को काट देगा, I R radiations को ही काट देगा, वो जाने ही नहीं देगा, फिल्टर आउट कर देगा। तो फिर इसी वजह से एक सर्टेन लाइट लेवल तक वो फिल्टर रहता है, उसके बाद वो चला जाता है। ये देख लें आप, आप यहाँ साफ देख सकते हैं, देखिए I R cut filter on है, मतलब I R radiations को नहीं आने दे रहा है। ये देखें कलर नज़र आ रहा है आपको, कलर इमेज नज़र आ रहा है, ठीक है। और ये I R cut filter off हो गया, देखें ये अब ब्लैक एंड वाइट इमेज आ गया, ठीक है। तो अब, अब हम लोगों ने I R cut filter देख लिया, हम लोगों ने डे नाइट कैमरा देख लिया, हम लोगों ने स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ लिया, मगर अभी तक हमें यही नहीं पता कि लाइट क्या होती है, ठीक है ना। लाइट ये एक, आ, आप ये कह लो कि ये वही लाइट है जो आपके सीन से रिफ्लेक्ट होती है और रिफ्लेक्ट होने के बाद हमारी आंख उसको देखती है, ना सिर्फ देखती है बल्कि, आ, जो है ना कैमरा भी देखता है, ठीक है। ये वही लाइट है जो रिफ्लेक्ट होने के बाद हमारी आंख और कैमरा देखता है, सही है ना। अब बाज़ लोग कहते हैं कि जो परफॉर्मेंस ऑफ the camera होती है ना, मतलब जो नेटवर्क कैमरे की जो परफॉर्मेंस होती है ना, वो किन चीज़ों पे डिपेंड करती है। अगर मैं आप लोगों से पूछूं, अब तक जितने भी लेक्चर पढ़े आप में से यकीनन सारे कहेंगे कि कैमरा जो है ना की परफॉर्मेंस जो डिपेंड करती है वो लेंस के ऊपर करती है, सेंसर के ऊपर करती है, ठीक है। वो लेंस और सेंसर के ऊपर तो करती ही करती है, मगर ये याद रखिएगा कि लाइट के ऊपर भी करती है। और लाइट भी कैसे, उसकी क्वांटिटी कितनी है, उसकी क्वालिटी क्या है, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन कैसी है, मतलब इन सारे फैक्टर्स के ऊपर भी ये performance of the performance depend कर रही होती है कैमरे की, ठीक है। लाइट एक एनर्जी है, सही है ना। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की फॉर्म में लाइट एक एनर्जी है, ठीक है। अब ये जो लाइट की वेवलेंथ होती है ना, आप ये कह लो कि लाइट की जो वेवलेंथ या लाइट की जो फ्रीक्वेंसी होती है ना, ये चीज़ जो है ना कलर को डिटरमिन कर रही होती है, ठीक है। और ये भी बताती है कि वो किस टाइप की लाइट है। तो अब जो विजिबल स्पेक्ट्रम जिसके बारे में मैंने अभी जिक्र किया, जो कि 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर तक थी, ठीक है ना, उसका स्पैन ना बहुत कम होता है, ठीक है, मतलब ये वायलेट से शुरू होता है और रेड पे ख़त्म होता है। ठीक है, स्टार्टिंग फ्रॉम वायलेट और ये विजिबल स्पेक्ट्रम ख़त्म कहाँ पे होता है, रेड पे होता है। अभी रेड से मैं रिलेटेड एक चीज़ ही बताऊँगा, सही है। नेटवर्क वीडियो जो कैमरा होता है वो लाइट को डिटेक्ट कर लेता है अगर वो ह्यूमन आई की जो रेंज है ना उससे बाहर भी चली जाए। लाइक अगर जब उससे बाहर चली जाएगी तो कौन से मोड में आ जाएगा, I R mode में आ जाएगा। I R mode में आपकी आंख नहीं देख सकती मगर कैमरा देख सकता है। यही वजह है कि अगर आप अपनी आँख की बात करते हैं तो विजिबल स्पेक्ट्रम, अगर मैं कैमरे की बात करता हूँ तो विजिबल प्लस I R, ठीक है, दोनों रेंजेस में देख सकता है। ठीक है, अच्छा ये जो वायलेट से शुरू होता है और रेड तक के कलर जाते हैं ना, वायलेट, इंडिगो और विबग्योर करके है होता है। हम लोग ने इसे इसी तरीके से याद किया था कि वायलेट, इंडिगो, ब्राउन, इस तरीके से, ठीक है। तो एंड जो है ना वो रेड पे होता है। तो इन सारे कलर को जब आप मिला देते हो ना, लाइक रेनबो, जैसा आपने रेनबो देखा होगा, सातों कलर आ गए उसके सामने, अगर आप उन उन कलर्स को मिला देना आपस में तो वो चीज़ कहलाती है वाइट लाइट। ठीक है, अब होता क्या है कि जो है ना लाइक, अच्छा एक और मैं चीज़ बता दूं, ये जो इंफ्रारेड रीजन होता है ना, इसको आ, आप ये कह लो कि सात सौ नैनोमीटर से हज़ार नैनोमीटर, ये रेंज ही मालूम हो गई आपको। ठीक है, इस चीज़ को हम लोग नियर इंफ्रारेड भी कहते हैं, मतलब एन आई आर भी कहते हैं, नियर इंफ्रारेड। लोग अक्सर कहेंगे नियर इंफ्रारेड या इंफ्रारेड, फार इंफ्रारेड, ये ये सब कोई चीज़ नहीं होती, बस ये इंफ्रारेड रीजन के उन्होंने हिस्से कर दिए और कुछ नहीं है। ठीक है, अब जो लाइट का बिहेवियर होता है ना, मतलब लाइट क्या है, अगर देखें लाइट सही है आपका कैमरा इमेज अच्छा दिखाएगा, तो इसलिए लाइट को हम, लाइट वाले फैक्टर को हम इग्नोर नहीं कर सकते। अगर मिसाल के तौर पे लाइट की कंडीशंस बहुत अच्छी हैं, अगर आप आउटडोर कोई कैमरा लगा रहे हो तो लाइट की कंडीशन बहुत अच्छी हैं, तो ऑफकोर्स ये ये ऑब्वियस है कि जो है ना कि कैमरा अच्छा रिजल्ट देगा। लाइट ही नहीं है बाहर तो कैमरा जितना भी अच्छा लगा लें, सेंसर जितना भी सेंसिटिव लगा लें, डीएसपी जितनी भी अच्छी लगा लें, आप लेंस जितनी भी अच्छी लगा लें कि लाइक वो जितनी चाहे लाइट पकड़ ले, लाइट है ही नहीं तो वो इमेज कहाँ से बनाएगा। ठीक है, तो बिहेवियर ऑफ the light जो है ना वो डिपेंड कर रहा होता है मटेरियल या सरफेस के हिसाब से कि वो किससे स्ट्राइक कर रही है। हो सकता है कि वो स्ट्राइक करने के बाद डिफ्यूज़ हो जाए, रिफ्लेक्ट हो जाए, एब्जॉर्ब्ड हो जाए, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, बहुत सारी सरफेसेस जो होती हैं वो कुछ लाइट को रिफ्लेक्ट कर देती हैं, कुछ को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। अब देखें, आपने अक्सर देखा होगा जो पेल कलर होते हैं ना, जो हल्के कलर होते हैं वो रिफ्लेक्शन ज़्यादा देते हैं, और जो डेंस होता है ना, like jet black, like brown, like इस तरीके से जो जो डीप कलर्स होते हैं वो एब्जॉर्प्शन कर रहे होते हैं। ठीक है, वो एब्जॉर्ब करते हैं। यही वजह है कि आपने देखा होगा जब आप दीवार, कभी सूरज की जो शुआएँ होती हैं वो अगर दीवार के ऊपर पड़े तो दीवार गर्म हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एनर्जी या बहुत ज़्यादा रेज जो है ना वो अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है। ठीक है, तो अब देखें लाइट का भी पता चल गया कि लाइट क्या होती है। ठीक है, ये वही होती है जिसकी वजह से जो है ना कैमरा देख पाता है, आपकी आंख भी देख पाती है, इसके रीजन भी बता दिए। ठीक है, अब कलर क्या होता है ये भी तो पता हो, जब लाइट का पता चल गया तो कलर का भी पता होना चाहिए कि कलर क्या है। जिस प्रोसेस के थ्रू हमारी आंख और हमारा जहन देखता है ना कलर को, वो बड़ा ही कॉम्प्लेक्स मेथड है। तो लिहाजा हम एक सिंपल से डेफिनेशन ये कर लें कि ऐसी वेवलेंथ लाइट की जो कि हमारी आंख देख सके, और वो जब हमारी आंख देख सके तो वो हमारे जहन को भी ये बात समझा सके कि भाई ये जो मेरी आंख ने ब्राउन कलर देखा है ये ब्राउन कलर है। अगर जहन इस चीज़ को मान ले, जिसकी रेंज कहाँ से कहाँ तक होती है, 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर के दरमियान कोई भी चीज़ लाई करेगी वो आपका जहन मान सकता है, ठीक है, देख सकता है। तो ये चीज़ कहलाती है लाइट का रीजन है, ठीक है। अब जितने बाकी सारे कलर्स हैं, लोग सोच रहे होंगे क्या जिस तरीके से मैंने आर जी बी का कॉन्सेप्ट दिया था, रेड ग्रीन ब्लू का, कि उसको मिलाएं और मुख्तलिफ कलर्स बनाने, इसी तरीके से ये आर, इसी तरीके से ये वायलेट से शुरू होने वाली रेंज रेड तक जब जाती है उसमें मुख्तलिफ कलर्स, सारे कलर इसी में लाए करते हैं, बस ये देख लें आप, ठीक है। जब हम इन तमाम को एक साथ देखते हैं तो ये क्या चीज़ बन जाती है, अभी बताया मैंने, ठीक है, शाबाश, सोचें आप लोग, ये चीज़ वाइट लाइट कहलाती है, ठीक है। कोई ग्रीन लीफ देख रहे हैं, वो ग्रीन क्यों नज़र आती है, क्यों? क्योंकि वो सिर्फ ग्रीन को दिखा रही होती है, बाकी सारी अब जो है ना एब्जॉर्ब कर लेती है, ठीक है। मगर अगर इसी ग्रीन लीफ को अगर आप रेड लाइट के अंडर देखेंगे ना तो वो आपको ब्लैक नज़र आएगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो, वो जो रेड है वो कोई ग्रीन कंटेन ही नहीं करती, मगर वाइट लाइट है वो ग्रीन भी करती है, रेड भी करती है, जो, जो लाइट इसे टकराएगी वो उसको वाज़े कर देगी, बाकी सारों को एब्जॉर्ब करवा देगी। तो अब आपको समझ में आ गया होगा, आप ब्लैक देखते हो तो आपको सिर्फ ब्लैक नज़र क्यों आता है, नीचे आप वाइट देख रहे हैं तो वाइट क्यों नज़र आ रहा है, अगर आप कोई चीज़ येलो देख रहे हो तो आपको येलो क्यों नज़र आ रही है, वो यही वजह होती है क्योंकि वाइट लाइट का कॉम्बिनेशन होता है, और ये वाइट लाइट जो है ना हर कलर रखती है, जो कलर देखेंगे वो उसको दिखाएगी, बाकी सबको एब्जॉर्ब कर लेगी, ठीक है। अच्छा, ये जो अल्ट्रा वायलेट रीजन, अब जब ये रीजन स्पेक्ट्रम की बात कर रहे हैं तो मैं एक और एडिशनल एक इन्फॉर्मेशन दे दूं कि जो है ना ये जो अल्ट्रा वायलेट होता है ना, बाज़ लोग ये सोच रहे होंगे यूवी लाइट भी होती है, उसमें कैमरा क्यों नहीं देख सकता। हाँ जी, बिल्कुल नहीं देख सकता, आईआर में देखता है। आगे मैं अभी टाइप्स ऑफ लाइट भी मैंने थोड़ा सा जिक्र किया जिसमें एच आई डी, हेलोजन और फ्लोरेसेंट और ये सारी लाइट्स भी हैं, तो थोड़ा सा आइडिया उसका भी दूंगा। तो लोग सोच रहे होंगे यूवी लाइट भी होती है तो वो क्यों नहीं हम यूज़ कर लेते हैं, क्योंकि वो बड़ी सेंसिटिव होती है स्किन के लिए, तो आप खुद ही सोच लें कैमरे का क्या हाल होगा, ठीक है। तो वो जला देती है, मतलब बर्न कर देती है स्किन इवन। अब कलर हो गया, लाइट हो गई, आईआर क्या होता है? इंफ्रारेड। हमारी आँख की जो, बल्कि आप ये कह लें विजिबल स्पेक्ट्रम से जो वेवलेंथ जब हायर हो जाए तो वो चीज़ इंफ्रारेड रीजन कहलाती है, ठीक है। आप ये कह लो फ्रीक्वेंसी लोअर हो जाए तो फिर, क्योंकि जब फ्रीक्वेंसी बढ़ रही होती है तो वेवलेंथ कम होती है, ये रेसिप्रोकल है दोनों, ठीक है। इस चीज़ को मैंने बता दिया कि आप नियर इंफ्रारेड भी कहते हो, ठीक है। तो अच्छा, इंफ्रारेड ना ऐसे ही नहीं इंफ्रारेड हो गया, लाइक अगर मैं आपको बताऊं, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि इंफ्रा, और मैंने रेड लिखा। ये जो इंफ्रा है ना, ये एक लैटिन वर्ड है जिसके मतलब होता है लोअर, ठीक है, इंफ्रा मीन्स, ठीक है ना, लोअर, और ये रेड मतलब रेड के नीचे। तो अब वॉयलेट से शुरू होता है आपका, ये आपका जाता है रेड तक, तो रेड से जब नीचे जाता है ना तो ये I R reason शुरू हो जाता है, ठीक है ना, इसीलिए इसको कहते हैं इंफ्रा रेड, रेड के नीचे वाला पोर्शन। अब आप इससे जाएंगे तो ये वेवलेंथ बढ़ रही होगी और ये फ्रीक्वेंसी कम हो रही होगी, बस सिंपल एज that, ठीक है। अच्छा, अब ये I R जो होता है ना, इंफ्रारेड, इसको मतलब ये ना सोचें कि ये I R बेचारा इतना मासूम है कि जो है ना वो सिर्फ हमारे ये कैमरे की लाइटनिंग को इम्प्रूव करने के लिए यूज़ होता है। इसके बहुत सारे टेक्नोलॉजिकल पर्पसेज भी हैं, लाइक ये टारगेट एक्विजिशन के लिए भी यूज़ होता है, ठीक है, टारगेट ट्रैकिंग के लिए भी यूज़ होता है, शॉर्ट रेंज वायरलेस कम्युनिकेशन कर सकते हैं, वेदर फोरकास्टिंग वगैरह, ये बड़ी चीज़ों में यूज़ हो रहा होता है, ठीक है। उसके अलावा ऑफ कोर्स नाइट विजन में तो यूज़ ही यूज़ होता है, जो कि CCTV दुनिया का समझ लें, लाइट की बात करें तो फिर I R का जिक्र करना जो है ना फ़र्ज़ बन जाता है। एक रूल ऑफ थंब बताता हूँ। ऐसा कैमरा जिसके अंदर ये एल ई डीज़ लगी हुई हैं, देख रहे हैं, ये, ये, ये एल ई डीज़ जो है ना, ये चीज़, ये पूरी आपकी I R है, ठीक है। ऐसा कैमरा जो कि एल ई डीज़ हों और जो कि डे नाइट हो, डे नाइट में एल ई डीज़ नहीं होती, मगर ये कम लाइट में देखने की सलाहियत रखते हैं, मगर इसको जी-, अगर लाइट ज़ीरो हो जाए तब ये कैमरा नहीं देख सकता, मगर ये ज़ीरो हो जाए तो ये I R जल जाती है या एल ई डीज़ जल जाती हैं तो भी ये देख लेता है। तो आप ये समझ लें बिल्कुल गुप अंधेरा है कहीं पे, तो अगर आपने ये लगा दिया, ये वाला कैमरा लगा दिया तो ये देख लेगा, क्योंकि इसकी I L E Ds glow कर जाएंगी। मगर ये जो डे नाइट कैमरा होता है इसको कुछ थोड़ी सी लाइट चाहिए होती है इमेज दिखाने के लिए, ठीक है। अब मुझे कैसे पता चलेगा कि मुझे जो है ना डे नाइट कैमरा यूज़ करना है या मुझे I R camera use करना है? इसका एक बहुत सिंपल सा सोल्यूशन बताता हूँ मैं। अगर आप कहीं पे जाएं और आपको मतलब आप कहीं पे एक नाइट सर्वेलियंस कर रहे हैं आप, और आपने देखा कि जो है ना यहाँ पे कैमरे की ज़रूरत है, तो अगर आपको वो नज़ारा जो भी है, मतलब आपको वो सीन अगर आपको अपनी आँख से नज़र आ रहा है रात के time, day night camera recommend करेंगे आप। अगर आपकी आँख को कुछ नज़र ही नहीं आ रहा है, यार ये तो बिल्कुल ही गुप अंधेरा है, तो फिर आप क्या करेंगे? टोटली डार्कनेस होगी, जब आपकी आंख भी नहीं देख सकती, तो फिर आप क्या करेंगे? I R camera suggest करेंगे, ठीक है। ये रूल ऑफ थंब है, इसमें कोई दूसरी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो ये डे नाइट और, अ, बहुत सारे लोग होते हैं बस वो कहते हैं हाँ कम है लाइट तो ये कर दो, अगर ज़्यादा है लाइट नहीं कर लो। आपको पूरा प्रॉपर रीज़न पता होना चाहिए, ठीक है, आप वो काम क्यों कर रहे हैं। वो जिस तरीके से वो था ना कि, अ, एक नेटवर्क इंजीनियर उस वक्त तक नेटवर्क नहीं इंजीनियर हो सकता जब तक उसको पता ही ना हो कि वायर पे क्या जा रहा है। इसी तरीके से अगर आप CCTV के ऊपर काम कर रहे हैं और आप कैमरे ही रिकमेंड नहीं करने आप करने आ रहे हैं, आपको रीजंस नहीं पता, तो फिर, फिर मसला हो जाएगा कि ये कैमरे इतने सस्ते भी नहीं होते, ठीक है। एक टर्म आप सुनेंगे ब्राइटनेस और ग्लेयर। ग्लेयर इसमें ये CCTV के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, ब्राइटनेस और ग्लेयर। ग्लेयर क्या होती है? याद रखिए कि जब कभी भी लाइट एक्सेस हो जाए वो चीज़ ग्लेयर कहलाती है, लाइक शाइनी हो जाए। मिसाल के तौर पे जब आपने देखा होगा कि आप अगर, अ, रात के टाइम जब आप गाड़ी चला रहे होते हैं, सामने से कोई गाड़ी आ रही होती है तो वो अगर हाई बीम करती है तो फिर आपकी सीधा आँख पे पड़ती है। वो चीज़ क्या है? वो ग्लेयर है, मतलब वो एक्सेस लाइट मिल रही है आपको, ठीक है। जबकि ब्राइटनेस में क्या होता है, ब्राइटनेस आप कम ज़्यादा कर सकते हो, मगर ग्लेयर हमेशा ज़्यादा ही होगी, ठीक है। मतलब एक्सेस हो गई, ज़्यादा हो गई लाइट, तो वो ग्लेयरनेस है। और ब्राइटनेस आप वो सेट करते हो कि आपको कितनी रखनी है, कम भी हो सकती है, ज़्यादा भी हो सकती है। कॉन्ट्रास्ट होता है लाइट में, आप ये कह लो कि कॉन्ट्रास्ट है लाइट में, वो ब्राइटनेस कहलाती है, और एक्सेसनेस है तो एक्सेसिव है तो ग्लेयर है। ये ज़्यादातर प्रॉब्लम किधर आती है, ये एक्सेस और वो सॉरी ग्लेयर की, ब्राइटनेस की, जो टोटली डार्क होता है, सही है ना, ब्राइट और डार्क एरियाज आप ये कह लो कि उसके दरमियान जो कॉन्ट्रास्ट कॉन्ट्रास्ट जब ज़्यादा हो जाए, सही है ना, तो फिर हमारी आँख नहीं देख पाती ज़्यादातर। वरना रात के टाइम जब गाड़ी हाई बीम होती है उस वक्त तो लाइट ज़्यादा पड़ रही होती है आपकी आंखों पे, तो आपको तो ज़्यादा अच्छा देखना चाहिए, मगर क्या है एक्सेस में हो जाती है तो नहीं देख पाते आप, ठीक है। लाइट एंड सरफेसेस, मतलब आप ये कह लो कि लाइट और सरफेस की क्या कॉम्बिनेशन है, ठीक है। आ, आप सबको ये पता चल गया चार सौ से नैनो चार सौ नैनोमीटर से लेके सात सौ नैनोमीटर तक कौन सी रेंज होती है, मेरे ख्याल है आपके सामने लिखा हुआ तो फिर आप तो आसानी से बता ही दोगे, ठीक है। ये मैं ज़रा मिटा लूँ, फिर मैं ज़रा कुछ पूछूँ ताकि सामने लिखा हुआ है सब चीज़ें आप भी कहेंगे, ठीक है। तो चार सौ नैनोमीटर से सात सौ नैनोमीटर तक कौन सी रेंज होती है पता होना चाहिए, अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। ये होती है आपकी विजिबल, और सात सौ नैनोमीटर से लेके हज़ार नैनोमीटर तक जो होती है वो होती है आपकी I R. तो ये जितने भी बाकी ब्लू हो गया, सियान और ग्रीन, येलो और ये सब इसी के अंदर लाए करते हैं। अब देखिए मुख्तलिफ़ किस्म की ना रिफ्लेक्शंस होती हैं, ऐसा नहीं होता कि जो है ना ये आपको मेरे ख्याल है ये मैं थोड़ा सा इंटर इंटर लेवल पर चला गया हूँ कि जो है ना रिफ्लेक्शन क्या है, सही है। मतलब सबसे पहले क्या चीज़ आ गई, डिफ्यूजन, ठीक है। डिफ्यूजन क्या होती है, ये डिफ्यूजन आप नाम सुनेंगे, बस इसके बारे में मैं ज़्यादा नहीं बता रहा, बस ये समझ लें कि ये ऐसे ही है। मगर आपको जब आ, आप बाज़ दफ़ा जब पार्किंग वगैरह के अंदर कोई भी कैमरा जो है ना डिप्लॉय करते हैं ना, तो आपको सरफेसेस का पता होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि आप लाइसेंस प्लेट मॉनिटरिंग करते हो, आप फेस रिकग्नाइजेशन रिकग्निशन करते हो, तो आपको उन सब के लिहाज से ना आपको पता होना चाहिए कि जो है ना कि सरफेसेस क्या होती हैं, डिफ्यूजन क्या चीज़ होती है। लाइट की एक प्रॉपर्टी होती है कि वो डिफ्यूज़ भी हो जाती है। वो डिफ्यूज़ क्या होती है कि लाइक यहाँ से एक बीम ऑफ लाइट आई, इस सरफेस से पास हुई और वो स्कैटर हो गई, बस ये चीज़ डिफ्यूजन होती है। मतलब वो जो है ना आप ये कह लो कि वो यहाँ पे भी चली गई, यहाँ पे भी आ गई, यहाँ पे भी आ गई, यहाँ पे भी आ गई, मतलब वो फैल गई, पता ही कुछ नहीं है कहाँ कहाँ जा रही है, यूँ भी चली जाएगी, यूँ भी चली जाएगी, यहाँ से भी आ जाएगी, ठीक है। ये चीज़ हो गई आपकी डिफ्यूजन। उसके बाद रिफ्लेक्शन, ये तो मेरा ख्याल है आप लोग खुद ही सब कुछ बता देंगे, ठीक है ना। रिफ्लेक्शन दुनिया का तो मेरा ख्याल है कोई ऐसा बच्चा नहीं है जो ना जानता हो इसके बारे में, ठीक है।
फिर भी मैं आपको बता देता हूँ रिफ्लेक्शन क्या होती है। रिफ्लेक्शन के अंदर क्या होता है, अगर ये इंसिडेंट लाइट आई, ठीक है, जिस एंगल से ये आई है उसी एंगल से ये मूव कर जाएगी। ये बीच में जो है ना आपकी होती है, सॉरी ये बीच में आनी थी, ये गलत बन गई, बल्कि मैं यहाँ पे बना देता हूँ दोबारा, ठीक है। ये लाइट आई और ये वापस टकरा के उसी एंगल में चली गई, ठीक है। ये जी ये वाला एंगल और ये वाला एंगल सेम होगा, ये अगर अल्फ़ा है तो ये भी अल्फ़ा होगा, मतलब एंगल ऑफ इंसिडेंस, ये इंसिडेंस हो गई और ये रिफ्लेक्शन हो गई। ये चीज़ रिफ्लेक्शन कहलाती है। लाइक मिरर हो गया आपका, जिस एंगल से आप लाइट मारते हैं उसी एंगल से वो वापस रिफ्लेक्ट कर जाती है। एक कहलाती है जी डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन, सही है, डिफ्यूजन समझ में आ गई। अब जिनको डिफ्यूज़ समझ में आ गया था वो डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन बता सकते हैं। क्या होगा, सोचें सोचें, मैं डायग्राम बनाता हूँ, ठीक है। ये सबसे मुझे मुश्किल काम लगता है भाई दुनिया का डायग्राम बनाना, ठीक है। ये देखें, ये लाइट आई, टकराई, इस दफ़ा पास नहीं हुई, इस दफ़ा ये यहाँ भी चली गई, यहाँ पे चली गई, यहाँ पे भी आ गई, यूँ भी आ गई, तो ये चीज़ डिफ्यूज़ रिफ्लेक्शन कहलाती है, ठीक है। जैसे उसमें डिफ्यूजन में क्या था, ये पास होने के बाद स्कैटर होती है, ये टकराने के बाद स्कैटर हो जाती है, ठीक है। ये अक्सर इररेलिवेंट जो सर्फेसेज होती हैं, इरेगुलरिटीज़ होती हैं स्मॉल स्मॉल, तो ये उसकी वजह से हो जाती है, ठीक है। एक चीज़ कहलाती है, हाँ ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, एक एक टर्म कहलाती है जी आपकी रेट्रो रिफ्लेक्शन। ये रेट्रो रिफ्लेक्शन क्या होती है? रेट्रो रिफ्लेक्शन ये चीज़ होती है कि अगर आपके पास, ये मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ कि ये एक आपके पास बॉडी है, अगर लाइट इस एंगल से आई है उसी एंगल से वापस चली जाएगी, मतलब आने वाले और जाने वाली दोनों सेम है। अगर वो इधर से आई तो वापस इधर ही चली जाएगी, मतलब जिस एंगल से आ रही है बस उसी एंगल से वापस चली गई। ये जो आपकी नंबर प्लेट होती है और आपके जो साइन बोर्ड्स होते हैं ना, ये सारे रेट्रो रिफ्लेक्शन होते हैं। आप कभी हाई बीम मारे ना, कोई बोर्ड लगा हुआ हो, जैसे कोई एरो का लगा हुआ हो या कोई डायरेक्शन बोर्ड लगा हुआ हो कि डाइवर्टेड ट्रैफिक का अक्सर आपने देखा होगा, अगर नहीं देखा तो मिडिल ईस्ट के एक चक्कर मार लें, आपको सिर्फ और सिर्फ बस बोर्ड ही नज़र आएंगे और उधर कुछ नहीं नज़र आएगा, ठीक है। और मेरे ख्याल है इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं यहाँ पे तो कि अगर वो अपनी लो बीम पे भी चलाती हैं तो भी, भी सीधा बेचारे वो रिफ्लेक्शन बोर्ड वो उस पर साइन बोर्ड्स पे जा रही होती हैं, ठीक है। तो वो जब आप उस पर देखेंगे ना तो आपको कभी भी वो आँख पे नहीं लगेगी, मगर आपको नज़र आ रहा होगा इमेज, ठीक है। जैसे ही आप उसकी तरफ लाइट करेंगे ना तो वो चूँकि जिस एंगल से लाइट जाती है उसी पे टकरा के वापस जा रही होती है, मतलब समझ लें हेडलाइट से लाइट निकल, हेडलाइट से जो है ना जब जली उसने सीधा उसने रिफ्लेक्शन साइन बोर्ड के ऊपर टकराई और वो वापस हेडलाइट से टकरा गई, इसी वजह से आपको साइन बोर्ड्स नज़र आ रहे होते हैं रात में भी, ठीक है। ये चीज़ आपकी आगे रेट्रो रिफ्लेक्शन, ये चीज़ कुछ टाइप्स थी रिफ्लेक्शन की, सोचा जिक्र कर दूँ। और एब्जॉर्प्शन ऑफ कोर्स आप सबको पता है कि बहुत सारी लाइट, मतलब बीम ऑफ लाइट आई और टकरा गई और वो जो है ना एब्जॉर्ब हो गई, सही है ना। एब्जॉर्ब का मतलब क्या हो गया, वो बॉडी हीटअप हो जाएगी। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हो, लाइक अक्सर लोगों ने देखा होगा अगर आप कभी ब्लैक पहनते हो और आप जो है ना धूप में निकलो तो फिर आपको क्या होता है, गर्मी ज़्यादा लगती है। क्यों? क्योंकि ब्लैक जो है ना डार्क कलर एब्जॉर्प्शन कलर होता है, ठीक है।
अब लाइट सोर्सेज की मैं थोड़ा सा मैं बात करता हूँ, ठीक है। लाइट सोर्सेज क्या हैं? लाइट सोर्सेज मेरे ख्याल है ग़ालिबन अभी हम लोग अपने लेक्चर के एंड में आ गए, क्योंकि मैंने आपको एक खुशखबरी भी देनी है कि इसका पार्ट थ्री भी बनेगा और जिसके अंदर हम लोग ये जो नेटवर्क आईपी कैमरा तो हमने पिछले पढ़ लिया था, मगर वायरलेस और ये जो पीटीजी कैमराज हैं ये दोनों मैं अब नया पार्ट थ्री में डिस्कस करूँगा, जबकि ये हाई डेफिनेशन कैमरा और मैं उसके बारे में थोड़ा सा आपको मैं बताऊँगा, ठीक है। तो अभी मैं हम लोग डे नाइट कैमरा देख रहे हैं, ठीक है। लाइट सोर्सेज में क्या होता है, सिंपल लाइट सोर्सेज, मैं इसको थोड़ा सा साफ़ ही कर लूँ, बल्कि मेरे ख्याल में मुझे एक नई स्लाइड ले लेनी चाहिए थी, मगर ये थोड़े से ज़रा ना इसी टॉपिक से रिलेटेड थे तो इसलिए मैंने इसकी स्लाइड्स नहीं बनाई, मगर कोई मसला नहीं है, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ। हम्म, तो लाइट सोर्सेज, लाइट सोर्सेज में क्या आ गया, लाइट सोर्सेज, ठीक है। लाइट सोर्सेज में सबसे पहली तो चीज़ आ गई आपके पास इनकैंडेसेंट लैम्प, इनकैंडेसेंट लैम्प, ठीक है। ये क्या होती है, इसी के अंदर हेलोजन भी मैं जो है ना डिफाइन कर दूंगा। इनकैंडेसेंट लाइट की ये सबसे पहले बल्ब जब आए जी तो वो इनकैंडेसेंट बल्ब थे और इनकैंडेसेंट है, ठीक है ना। ये जो बल्ब थे ये सबसे पहली दफ़ा जब बल्ब ईजाद हुए, आप ये समझ लें कि जो है ना तो ये वो वाले बल्ब थे, इसके अंदर ये हाईली इनएफिशिएंट थे, सही है ना। हाईली इनएफिशिएंट से क्या मुराद है, यानी तकरीबन नाइन्टी परसेंट ये एनर्जी को वेस्ट कर रहे होते थे, ठीक है। जब जलते थे तो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते थे, मतलब हॉट टू टच था, ठीक है। फिर उसके बाद क्या हुआ जी, हेलोजन्स आए, फिर हेलोजन बल्ब आए। हेलोजन ने क्या काम किया, थोड़ी सी एफिशिएंसी उसकी इंक्रीज़ हुई, मगर वो नाइन्टी परसेंट से गिर के जो पहले वेस्टेज नाइन्टी परसेंट थी तो अब एट्टी एट्टी फाइव परसेंट हो गई, ठीक है। उसमें भी यही हीट का मसला था। फिर उसके बाद जो दूसरी चीज़ आ गई वो आई, ये भी आप समझ लें इनकैंडेसेंट के बाद, इनकैंडेसेंट के बाद आप आ गए जी हेलोजन पे। तीसरी आपके पास क्या आ गई, फ्लोरेसेंट। इसका तो नाम भी आपने वैसे सुना ही होगा, फ्लोरेसेंट लैम्प, ठीक है। फ्लोरेसेंट में आ गए। आ, ये हमारे सीसीटीवी के अंदर बड़ी लिमिटेड यूज़ होती थी, ठीक है। ये पल्स इफेक्ट के ऊपर काम करती थी, वो क्या होती थी वो सब छोड़ दें, बस आप ये देख लें फ्लोरेसेंट लैंप आई उसके बाद, और इसने क्या काम किया, आ, ये लो पावर थी, ठीक है ना। इसकी सबसे अच्छी बात ये थी थोड़ी सी लो पावर थी, मेनली ये इंटरनल फिटिंग के लिए जो है ना इसको डिज़ाइन किया गया था कि मतलब इंटरनली फिट हो जाए, ठीक है। और आ, इसकी डिफ्यूजन जो प्रॉपर्टी है वो डिफ्यूजन प्रॉपर्टी उसकी लार्ज थी, लाइक वो जो है ना लार्ज डिफ्यूज्ड सोर्स था, मतलब ये क्या करती थी लाइट स्कैटर हो जाती थी इससे निकलने के बाद, ठीक है। सो यही वजह थी कि जब वो जो फ्लोरिसेंट था जब उसकी लाइट स्कैटर हो जाती थी तो उसको फोकस करना और उसको कंट्रोल करना दोनों उसके लिए बहुत मुश्किल थी, ठीक है। फ्लोरेसेंट लैम्प के साथ ये बीमारी थी। अब बात आई जी, आप ये तो जो जिनको गाड़ी का शौक़ होगा वो मेरा ख्याल है वो मुझे आसानी से भी बता देंगे, वो खुद ही बता देंगे, वो कहेंगे भाई ये वाला टॉपिक तो हमारा पड़ा हुआ ही है, एच आई डी, सही है ना। ये होता क्या है एच आई डी, ये होता है हाई इंटेंसिटी डिस्चार्ज, ठीक है। ये ना ना गाड़ी में लगवा रहे हैं एच आई डी और पता ही कुछ नहीं है कि एच आई डी होता क्या, ठीक है। एच आई डी क्या हुआ जी, एफिशिएंट थी, गुड कलर रेंडिशन था उसका, खूबसूरत लाइटें होती हैं उसकी, ठीक है ना, एक कलर मार रही होती है वो, लॉन्गर लाइफ होती है, तकरीबन बारह हज़ार घंटे तक चलती है, ठीक है। और आप ये कह लो कि ये नेटवर्क वीडियोस में भी यूज़ कर सकते हो इसे, अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, मगर इसका एक सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है, ये जलने के लिए ना, ये जब जल रही होती है, जब आप टर्न ऑन करते हो ये एच आई डी को, तो ये दो से तीन मिनट लेती है जलने में, और अगर एक दफ़ा ये बंद हो गई ना तो ये वापस जल्दी ऑन भी नहीं होती। इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ही ये था, ठीक है। उसके बाद जी आप आजकल जो यूज़ कर रहे हैं, और फिर दुनिया आ गई, इन सबको बुला बुलू के आ गई आखिरकार एल ई डी पे, ठीक है, जो लाइट इमिटिंग डायोड। इसके बारे में मैं क्या बोलूँ, फास्ट ग्रोइंग लाइटनिंग सोल्यूशन है जी नेटवर्क वीडियो के अंदर क्या, बल्कि हर खूबसूरत इवन जो टॉर्च आ रही हैं वो भी अब एल ई डी बेस्ड आ रही हैं, इमरजेंसी लाइट्स आ गई, फिर उसके बाद नाइट विजन के लिए कैमरे के अंदर भी यूज़ हो रहा है। इसके मतलब एट्टी टू नाइन्टी परसेंट जो है ना ये एफिशिएंट हो गई, सही है ना। और अब ये कह लो कि बहुत ही लो इलेक्ट्रिकल कंजप्शन भी है इसकी, ऑपरेटिंग टेम्परेचर भी जो है ना इसका बहुत ज़्यादा लो है, मतलब लो टेम्परेचर पे भी ये काम कर सकती है, ठीक है। उसके अलावा ड्यूरेबल है, इनसेंसिटिव टू वाइब्रेशन है, अगर वाइब्रेशन भी हो रही होगी तो इसको कोई मसला नहीं है, ठीक है। और ये आसानी से टूटती भी नहीं है, मज़े की बात ये भी है, ठीक है। और इसको आप जलाएं तो फ़ौरन जल भी जाती है, कोई मसला ही नहीं है इसके साथ। तो अब एक फास्ट रैपिड डिफरेंस बताता हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा। जो एलईडी होती है ना वो तकरीबन हंड्रेड थाउजेंड आवर्स तक चल सकती है, अप्रॉक्सीमेटली दस ईयर, मतलब दस साल की एक इसकी लाइफ लाइफ जो लिमिट है वो है दस साल तक ये एक एलईडी चल सकती है। फ्लोरेसेंट जो था उससे ऊपर वाला, ठीक है, ये वाला जो भाई साहब थे ये जो है ना सिर्फ दस हज़ार घंटे के लिए चलते थे, मतलब एक ज़ीरो गिरा दिया आपने, ये एक लाख, ये दस हज़ार। और ये वाले जो भाई साहब थे ये बेचारे सिर्फ जो है ना हज़ार घंटे चल के अपना काम ख़त्म कर देते थे, ठीक है। ये हो गई जी आपके टाइप्स ऑफ लाइट सोर्सेज भी हो गई, आपको इनकैंडेसेंट का पता चल गया, halogen, fluorescent, H I D, L E D, मतलब कोई भी लाइट अब आपके सामने आ जाए, ठीक है, आप आसानी से बता सकते हो। कोई ये पूछ ले यार एच आई डी यूज़ कर सकते हैं, आपको पता होना चाहिए कि नहीं जी एच आई डी यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि turn on turn off time उसका बहुत ज़्यादा है, ठीक है। करना हो तो कर लो भाई, कोई मसला नहीं, अगर वो खूबसूरती मारनी है कर ले, ठीक है। तो फ्लोरेसेंट लैम्प, हेलोजन और ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं जी, यहीं पे मैं सोच रहा हूँ एक छोटी सी चीज़ और है उसको भी डिस्कस कर लूँ। एक अक्सर आप जब ये मैं चाइना के कैमरों का मुझे नहीं पता, मगर अगर आप जो है ना, आ, ये ऐसा नहीं है कि चाइना के कैमरे, चाइना नाम लग गया तो फिर वो कैमरे ख़राब नहीं, चाइना के कैमरे भी बहुत अच्छे हैं, मगर मैं वैसे एक जनरली बात बता रहा हूँ, अगर आप ये बड़े बड़े ब्रांड्स पे चले जाएँ ना, एक्सिस, बॉश और ये जियो विजन, हिकविजन, अगर आप इन सब पे चले जाएँ ना तो आप देखेंगे कि जो है ना कि इनके अंदर ना एक टर्म यूज़ होती है जिसको हम कहते हैं बीम पैटर्न। अब मैं आपको बहुत ये इंपॉर्टेंट चीज़ बताने लगा हूँ, ये चीज़ कहलाती है बीम पैटर्न। बीम पैटर्न क्या होती है? लाइक आप ये कह लो कि ये, ये और ये मैंने आपको पहले बताया कि डायग्राम में मैं थोड़ा सा जो है ना बड़ा वैसा हूँ, ठीक है। अब देखें ये वाली जो चीज़ है ये लाइट सोर्स हो गई आपकी, ठीक है, और ये चीज़ क्या हो गई, कैमरा हो गया। कैमरा कैसे देख रहा है, ऐसे देख रहा है, कैमरे की रेंज इतनी है, मगर आपका लाइट सोर्स जो है ना वो ऐसे देख रहा है। इस सूरत हाल में क्या होगा, लाइट क्या हुई, बहुत ज़्यादा नैरो हो गई, ठीक है, लाइट बहुत ज़्यादा नैरो हो गई, तो अब क्या होगा, ग्लेयरनेस आ जाएगी। देखा अभी आप लोगों ने पीछे ग्लेयर पड़ा था तो यहाँ पे ग्लेयर आ जाएगी, ठीक है। और दूसरी बात, जो पूरा एरिया है ना वो पूरा ग्लो भी नहीं करेगा, ठीक है। इसमें एक तो सबसे बड़ा मसला ये भी आ जाएगा कि जो एक तो पूरा एरिया नज़र नहीं आएगा कैमरे को, क्योंकि लाइट ही नैरो है, वो कहीं और मतलब आधी से ज़्यादा लाइट तो जो ये वाला पोर्शन है ये वाला भी डार्कनेस में आ जाएगा, ठीक है, ये वाला एरिया में ग्लेयरनेस आ जाएगी, ठीक है, ठीक है जी, ग्लेयरनेस आ जाएगी। इस तरीके से एक दूसरा केस क्या हो सकता है, अगर मैं इसी को पलट दूँ, ठीक है, अगर मैं इसी चीज़ को मैं पलट दूँ, इस दफ़ा ये जो वी शेप था ये आपका कैमरा हो गया, ठीक है, और ये वाले जो भाई साहब हैं थोड़े छोटे से, ये वाली आपकी लाइट हो गई, ठीक है, ये चीज़ लाइट हो गई। फिर क्या होगा ऐसी सूरत के अंदर, अब आपका कैमरा तो दूर तक देख सकता है मगर अब आपकी लाइट ही नहीं जा रही, तो फिर इसके अंदर क्या होगा, लाइट वेस्ट हो रही है, ये वाली लाइट वेस्ट हो रही है, लाइट वेस्ट हो रही है, ठीक है। और उसके अलावा डिस्टेंस भी रिड्यूस हो गया, जहाँ तक लाइट जाएगी कैमरा उधर ही तक देखेगा, बस इतना देखेगा, बाकी ये सारा कैमरे की रेंज बेकार हो गई, सही है ना, ये वर्स्ट डिज़ाइनिंग कहलाती है, ठीक है। मगर ऐसा भी होता है, तो आपको ये भी पता चल गया अगर कैमरा ज़्यादा दूर तक देख सके और लाइट ना पहुँच सके तो क्या होगा, तो ऑफ कोर्स जो है ना आप ये समझ लें कि लाइट वेस्ट हो रही होगी।
सही है ना, साइड साइड से लाइट वेस्ट हो रही होगी और उसके अलावा डिस्टेंस भी कम हो जाएगा, कैमरा कम देख पाएगा। मगर अगर लाइट ज़्यादा हो जाए और कैमरा कम देख रहा हो तो फिर ग्लेयरनेस आ जाती है, और उसके अलावा क्या हो जाता है कि वो कुछ एरियाज़ भी कवर नहीं होंगे, क्योंकि वो ग्लेयर ही नहीं होंगे, वो मतलब उसमें जाएगी नहीं। ठीक है जी, आगे चलते हैं जी। ये दो कंडीशन थी। अब अगर आप एक्सेस, और मैंने अभी बताया कि अगर आप बड़े ब्रांड्स की बात करते हो ना तो वो बीम पैटर्न सेटिंग भी देते हैं कैमरे में कि आपका कैमरा जहाँ तक देख सके और जो उसके साथ आईआर लगी हुई हैं उनको आप मैच करवाते हो, सही है ना। आप मतलब ऐसे करके ये आपका कैमरा देख रहा है तो फिर आप अपने बीम पैटर्न को भी, उसका भी ऑप्शन होता है कि मतलब वो यूँ देखता है, फिर आप उसको रिड्यूस करवाते हो, करते करते एक वक्त आता है वो ऐसे देखता है, तो फिर आपका कैमरा अपनी मैक्सिमम एफिशिएंसी शो करता है। ठीक है, ये कैमरा प्लस लाइट दोनों की मैचिंग होती है, इस चीज़ को हम कहते हैं बीम पैटर्न। ठीक है, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये अभी आपको शायद थोड़ी सी बोर लगे, मगर जब मैं नेक्स्ट उसमें ना पार्ट थ्री के अंदर जब मैं पीटीजी डिस्कस करूँगा, और मैं वो ज़्यादा बड़े नहीं है टॉपिक, बस यही मेन मेन चीज़ें नहीं, सही है ना, अब मैं डिस्कस करूँगा ना तो आप देखिएगा कि उसके साथ ना मैं एक एक स्पेसिफिकेशन कैमरे की या एक डाटा शीट भी मैं डिस्कस करूँगा, तब आप उस वक्त कहेंगे कि हाँ, ये समझ लें कि अभी जिस तरीके से वो होता था ना कि शुरू में ओ एस I reference model पढ़ लिया मगर समझ किसी की नहीं आया, बस वो पता चल गया कि ये चीज़ क्या क्या करती है, वो कैसे करती है, वो चीज़ अभी आप डाटा शीट में देखेंगे। इसी तरीके से इसमें भी यही सीन है कि इसमें भी अभी आप ज़रा डाटा शीट एक दफ़ा लग जाने दें, फिर ये देखें सारी चीज़ें आपकी पक्की हो जाएंगी। डे नाइट कैमरा समझ में आ गया, डे नाइट कहाँ यूज़ करते हैं और नाइट विजन कैमरा कहाँ यूज़ करते हैं, ये आप आपको पता होना चाहिए। मेरे को चालीस पैंतालीस मिनट इस पर मैंने लगाए हैं, ठीक है। इसी तरीके से ये आ गया जी नेटवर्क आईपी कैमरा, इसको मैंने बड़े डिस्क्रिप्टिव में बड़े डिस्क्रिप्शन के साथ बताया था। ये आ गया वायरलेस, इसको हम नेक्स्ट में देखेंगे। पीटीजी आ गया, इसको भी हम अगले में देखेंगे। हाई डेफिनेशन, ये देखें जी हाई डेफिनेशन कैमरा क्या होता है। मैंने आपको एक दफ़ा बताया था कि हाई डेफिनेशन जो एच डी कैमराज होते हैं ना, वो दो स्टैंडर्ड होते हैं, और मैंने इसके बारे में ज़िक्र भी किया था कि एक एक कमेटी होती है जो कि S M P T E कहलाती है, उसने दो स्टैंडर्ड्स बनाए, वो एच डी स्टैंडर्ड्स थे, एक सेवन ट्वेंटी पी था, एक टेन एट्टी पी था, और इसके साथ आई भी लिख लें, ठीक है। मगर ये टेन एट्टी पी ही ज़्यादातर यूज़ होता है क्योंकि सी मॉस होता है तो अब ज़्यादातर होता है, सी सी डी बड़ा एक्सपेंसिव होता है तो नहीं यूज़ करते। इसके बारे में पूरा सेंसर का लेक्चर है, वो भी आप देख लेगा। ये देखें एक seven twenty into four eighty कितनी कितने एरिया को कवर कर रहा है, सिर्फ इतने। मैं यही कह सकता हूँ कि अगर मैं इसको इसी एक कैमरे को अगर मैं इस वाली रेजोल्यूशन को मैं उठा के यहाँ पे फिट करूँ तो ये एक यहाँ पे आ गई, एक यहाँ पे, सॉरी एक यहाँ पे आ गई और एक यहाँ पे आ गई। तो आप ये देख लें कि एक टू मेगापिक्सल का कैमरा ये कितना देख सकता है, जबकि इधर इसको चीज़ को कवर करने के लिए चार हमें seven twenty into four eighty के कैमरे चाहिए थे।
एक इधर लगता, एक इधर लगता, एक इधर लगता, एक इधर लगता, मगर टू मेगा पिक्सल ये देख लें कितना बड़ा एरिया कवर कर सकता है, ठीक है। एरिया भी कवर कर रहा है, रेजोल्यूशन भी आप देख सकते हैं, ठीक है। ये चीज़ कहलाती है एच डी। ऐसा कैमरा जिसके अंदर सेवन ट्वेंटी पी की रेजोल्यूशन मौजूद हो और टेन एट्टी रेजोल्यूशन मौजूद हो, तो वो चीज़ आपकी एच डी कैमरा कहलाती है, ठीक है। एच डी कैमरा की ख़ास बात क्या होती है, एक तो इसका एस्पेक्ट रेशो चेंज होता है, ठीक है, सिक्सटीन रेशो नाइन होता है, अनवांटेड डिटेल्स नहीं दिखाता। दूसरा कलर रेंडिशन इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, मतलब कलर फिडेलिटी। कलर फिडेलिटी क्या होती है कि ओरिजिनल कलर कितना आपको अपनी पिक्चर में नज़र आया परसीव करने के बाद, मतलब जब सीन से लाइट रिफ्लेक्ट हुई, आपके लेंस से पास, मतलब कैमरे के लेंस से पास हुई और सेंसर के ऊपर इमेज बनाया, तो जो आपको रियल में नज़र आ रहा था पिक्चर, जो रियल में सीन था, वो कैमरे ने कैसा परसीव किया, ये चीज़ कलर फिडेलिटी कहलाती है। वो भी इसकी एच डी कैमरास की बहुत आला होती है, ठीक है। और तीसरी चीज़ क्या है कि ये जो कलर, ये जो एच डी कैमराज होते हैं ना, ये आप ये कह लें कि ये थर्टी एफ पी एस पे काम कर रहे होते हैं। जैसे जैसे आप रेजोल्यूशन बढ़ाते हो ना, तो फिर F P S frame per second कम होते चले जाते हैं। आप पाँच मेगा पिक्सल की बात करोगे, वो पूरे तीस एफ पी एस नहीं देगा, वो पूरे पच्चीस एफ पी एस नहीं देगा, वो बीस देगा, पंद्रह देगा, ठीक है। तो इसी तरीके से मगर इन एच डी की क्या बात है कि seven twenty P approximately one mega pixel होता है और ten eighty P two mega pixel होता है। ये दोनों वन और two mega pixel thirty F P S दे रहे होते हैं इस हाई रेजोल्यूशन पे भी। तो ये चीज़ एक और इसका फ़ायदा होता है, ठीक है। मतलब आपने किसी कैमरे को देख लिया कि ये एच डी है तो आप समझ जाएंगे या तो ये सेवन ट्वेंटी है या तो ये टेन एट्टी है, मगर ये देंगे दोनों पच्चीस पे, ठीक है। तो ये देख लें, मैं डिफरेंस दिखाता हूँ। एक ये एक रेजोल्यूशन का चार्ट था, ये देखें अगर ये seven zero four into four eighty होगी, ये वाली रेजोल्यूशन होगी तो ये सिर्फ इतना देखेगा। अगर यही बढ़ा के अगर मैं ये देखें, ये one two eight zero into seven twenty, अब ये सेवन ट्वेंटी आ गया, शाबाश बताएं क्या है, ये चीज़ आपकी एच डी कैमरा है। ये देखें ये टेन एट्टी आ गया, ये भी एच डी है। बस यही दो स्टैंडर्ड्स होते हैं। वन मेगा पिक्सल का अगर कैमरा होगा तो उसके अंदर सेवन ट्वेंटी हो सकता है, टू मेगा पिक्सल का होगा उसके अंदर टेन एट्टी भी हो सकता है, उसके अंदर सेवन ट्वेंटी भी हो सकता है, क्योंकि जब आप टू मेगा पिक्सल कैमरे में वन मेगा पिक्सल की रेजोल्यूशन सेलेक्ट करेंगे तो हो सकता है वो one two eight zero into seven twenty भी दे। इसी की एक और रेजोल्यूशन भी होती है, वो होती है जी आपकी one two eight zero into nine sixty, और एक हो तो एक और होती है मेरे ख्याल है one two eight zero into one zero two four, ये भी होती है। तो कैमरे की वन पॉइंट थ्री की तीन चार है, मगर टू मेगा पिक्सल की ये वाली होती है, ठीक है। इधर से थ्री पॉइंट वन पे चले जाएंगे और बड़ा एरिया आ जाएगा, उसकी कलर एडिशन अच्छी हो जाएगी, और फाइव मेगा पिक्सल की तो बात ही छोड़ दें, मतलब पूरा जंगल ही दिखा दिया इसने, ठीक है। ये एक इमेज है जी, ये देखें, ये कैमरा देख लें अब आप, और एक ये देख लें आप, ये लो रेजोल्यूशन कैमरा है, ठीक है, ये हाई रेजोल्यूशन कैमरा है। अब आप खुद देख लें, ये देखें, ये देखें, इसको मैं जूम करके भी देख सकता हूँ, मगर यहाँ इसको अभी जूम भी नहीं किया, अभी मैंने इसका नाम लिया और ये जो है ना बेचारा ऐसा हो गया, ठीक है। तो इस लेक्चर को देखिएगा एक बार फिर, thank you आ गया, और ये URDUIT academy भी आ गई, ठीक है जी। अब अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, ठीक है। बाकी पार्ट थ्री में मुलाकात होती है। Thank you.